गुरुकुल कांगडी सम विश्विध्याले का 121 संस्थापना दिवस समारों को दुमधाम से मिनाए गया संस्थापना दिवस पर समारों के मुख्याती थी डॉक्टर रमेश पोकरियाल निश्वांक ने कहा कि व्यादिक शिक्षा दर्शन और भारतिये मुल्यों पर आधारित शिक्षा प्रदान करने वाले गुरुकुल कांगडी समाच विद्ध्याले देश का एक मात्र विश्विध्याले है 1902 में स्वामी शुरद्धानन द्वारा स्थापित गुरुकुल कांगरी विश्विध्याले अपने स्थापना काल से ही भारतिय संस्कूरती पर अधालत श्रिक्षा प्रदान करने वाला संस्था है। अधारम चात्र चात्राओं के द्वारा प्रस्तुत किये गए है। स्थापना की गई थी इस विश्विध्याले के मात्यम से कैसे वैदिक ज्यान विज्यान की पुनह प्रतिष्ठा हो भारत विश्वगुरु पत्पत पतिष्ठापित हो और यहां फिर से हमारी जो वैदिक संस्थ्ति सब्वैता का उसका अपुनह पिचार पुरेविश्व में हो इस विश्विध्याले के मात्यम से इसी महा नोद्विश्व को ले करके स्वामी जीने इसकी स्थापना है। और यह कारेकरम हमारा पिछले पांच दिन से चल रहा है जिसमें हमने पहले एक कॉन्फरेंस कराई दो दिन की उसके बाद विज्ञान दिवस मनाया उसके बाद पेंटिंग कमपटिशन किया पेंटिंग कमपटिशन में हमारी दरश्टी में गुरुकुल कांगडी मानिया खुलादिपती जी और यहां के मानिया सांसद रमेश पुफ्रयाद निशंक है जी इसमें आरहे हैं अपना दिवस्विद्याले में बड़े साह से मनाया जा रहा है और इसमें तरह तरह के यहां सुबह हवन से लेके बहुत सारे साम को कल्चिलर प्रोग्राम रखेंगे यह विश्विद्याले प्रशाशन और विश्विद्याले के आत्र और शिच्चकों के लिए गर्व का विशय कि आज 121 साल हमारे विश्विद्याले के पूरे हो रहे हैं जिसने देश विदेश में अपना नाम रोशन किया है कि 131 वर्शे पहले इसको कुल कांगरे विश्विद्याले के अस्ताफ़ा है शबहन अंजने की और वो समय जब हम गुलाम थे तब देश के संस्कृति के अनुरूप और नवाचार के साथ किस तरीके से हमारा चात है अपने इस संस्कारों के भी चिंता करें और दुनिया के प सके ऐसी सोच के साथ जो समय सर्धार नंजने इसके सपना की आज इसका 129 सपना द्यस मनाया जा रहा है